रण खेती रजपूतरी कबहू न पीठ धरे, देश रुखाड़े आपने दुखिया पीड़ हरे। इसका अर्थ है कि युद्ध एक खेत है जहां राजपूत वीरों की खेती होती है, जो अपनी प्रजा की रक्षा के लिए कभी युद्ध में अपनी पीठ नहीं दिखाते हैं। लेकिन इस बार देश में लोकतंत्र का सबसे बड़ा रण है और पूरे राजपूत समाज ने उस सत्तारूढ़ बीजेपी पार्टी को अपनी पीठ दिखा दी है जिसका वह कोर वोटर माना जाता है। राजपूत समाज ने संकल्प लिया है कि बीजेपी का लोकसभा चुनाव में बहिष्कार किया जाए। वजह बना है लोकसभा चुनाव के बीचों बीच बीजेपी के एक नेता ने एक ऐसा बयान दे डाला कि पूरे देश में करणी सेना ने बीजेपी के खिलाफ मुहिम चला दी। लाखों की संख्या में राजपूत समाज के लोगों को चुनावों में बीजेपी का बहिष्कार करने की शपथ दिलाई जा रही है। दरअसल गुजरात के राजकोट से बीजेपी प्रत्याशी परशोत्तम रूपाला ने राजपूत समाज की महिलाओं को लेकर अभद्र टिप्पणी कर दी थी। इसके बाद तो राजपूत समाज ने इसका जमकर विरोध किया। करणी सेना अध्यक्ष महिपाल मकराना समेत कई राजपूत संगठनों ने इसके बाद बीजेपी से रूपाला का टिकट काटने की मांग की, लेकिन ना तो बीजेपी ने रूपाला का टिकट ही काटा और ना ही आधिकारिक तौर पर माफी ही मांगी। अब राजपूत समाज कह रहा है कि अब की बार 400 पार नहीं होगा, बल्कि अब की बार आर या पार होगा। देश का राजपूत समाज अब बीजेपी के खिलाफ ऐसे ही हुंकार भर रहा है। करणी सेना के बैनर तले राजपूत समाज का यह आंदोलन राजस्थान के चित्तौड़गढ़ से शुरू हुआ और अब UP पहुंच चुका है। उत्तर प्रदेश में लाखों की संख्या में राजपूत समाज के लोगों को शपथ दिलाई जा रही है कि बीजेपी का पूर्ण रूप से लोकसभा चुनाव में बहिष्कार किया जाए। ऐसे में बाकी बचे तीन चरणों के चुनावों में बीजेपी की मुश्किलें बढ़ सकती हैं। चौंकाने वाली बात यह है कि Hindi पट्टी राज्यों में उत्तर प्रदेश ही वह स्टेट है जिसके दम पर ही केंद्र में बीजेपी को सत्ता का भरोसा सबसे ज्यादा है। यहां 80 लोकसभा सीटें हैं। उधर एक्सपर्ट का दावा है कि करणी सेना के विरोध का उत्तर प्रदेश के चुनाव में कोई ज्यादा असर नहीं दिखेगा। माना जाता है कि बीजेपी ने UP को योगी आदित्यनाथ के तौर पर एक राजपूत सीएम जो दिया है। हालांकि इस बात से भी इनकार नहीं किया जा सकता कि कुछ मामलों में राजपूतों की नाराजगी ने विधानसभा चुनाव के दौरान UP में एक आध सीटों पर खेल बिगाड़ दिया था। उत्तर प्रदेश में सम्राट मिहिर भोज को गुर्जर बताने को लेकर भी राजपूत समाज में विरोध चल रहा है। भाजपा के ही नेता प्रदीप चौधरी के इशारे पर यहां मिहिर भोज प्रतिहार यात्रा निकाली गई, जिसका राजपूत महासभा में बड़ा विरोध हुआ था। अब परसोत्तम रूपाला के बयान को राजपूत समाज बहुत संवेदनशील बता रहा है। करणी सेना अध्यक्ष mahipal makrana का कहना है कि बीजेपी प्रत्याशी रूपाला ने अपने मान सम्मान के खातिर जौहर करने वाली शतरानियों के चरित्र पर गलत टिप्पणी की है। मकराना कह रहे हैं कि राजपूत समाज ने हर समाज की बहु बेटियों के लिए अपनी गर्दनें कटाई हैं, लेकिन बीजेपी आज हमारी बहु बेटियों पर अभद्र टिप्पणी कर रही है। उधर महाराष्ट्र में भी बीजेपी सपोर्टिंग शिंदे सरकार की वादा खिलाफी का भी राजपूत समाज में विरोध है। शिंदे सरकार ने वंचित राजपूत समाज को आरक्षण देने का महाराष्ट्र में वादा किया था। अब राजपूत समाज कह रहा है कि राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, UP समेत पूरे देश में बीजेपी के खिलाफ कैंपेन जारी रहेगा और कहा जाएगा कि कमल का फूल हमारी भूल है। भले ही बीजेपी अप्रत्याशित बहुमत यानी 400 सीटों के साथ जीत का हैट्रिक लगाने का दावा कर रही हो, लेकिन इस बार बीजेपी से कुछ ऐसा हो गया है कि पार्टी के कोर वोटर्स को पार्टी ने नाराज कर दिया है। अग्निवीर योजना, किसान आंदोलन के साथ ही राजनीतिक महत्व नहीं देने से हरियाणा राजस्थान का जाट समाज नाराज चल रहा था। ऊपर से परसोत्तम रूपाला के राजपूत महिलाओं पर किए गए इस बयान से राजपूत समाज बुरी तरह से नाराज हो गया है। बीजेपी नेताओं के संविधान को बदलने वाले बयान, आरक्षण को खत्म करने वाले बयान, तमाम मामले ऐसे हैं जिनको लेकर बीजेपी ने कई राज्यों में जातिगत समीकरणों को खुद के लिए बिगाड़ दिया है। अगर थोड़ा गौर करेंगे तो इन सभी मामलों में बीजेपी नेताओं के अनियंत्रित बयानबाजी, बीजेपी की ओर से किसी भी प्रकार का कोई पटाक्षेप न करना आक्रोश की बड़ी वजह माना जा रहा है। राजपूत राजाओं के राज भले ही आज खत्म हो गए हों, सियासतों का विलय होकर लोकशाही का उदय हो चुका हो, लेकिन इस बात से भी इनकार नहीं किया जा सकता है कि देश में लोकतांत्रिक व्यवस्था से पहले क्षत्रिय समाज और उनके परिवारों, महिलाओं तक ने देश की आन बान शान के लिए खुद को न्यौछावर किया है। और यह हम नहीं, इतिहास कह रहा है। इतिहास में हमने पढ़ा भी है और पढ़ाया भी है। ठीक लोकसभा चुनाव के दौरान आज वही क्षत्रिय समाज अपने सम्मान के खातिर देश के सबसे बड़े राजनीतिक दल बीजेपी से भिड़ गया है। देखते हैं इसका परिणाम क्या होगा। फिलहाल मुझे दीजिए इजाज़त। जनता दरबार के लिए जयपुर से विजय वर्मा।